दोस्तों, एक बार फिर हमें Adani Group के शेयर्स में भारी गिरावट देखने को मिल रही है। आज फ्राइडे यानी 23 जून 2023 को Adani Group के स्टॉक्स ने 52,000 करोड़ वाइप आउट कर दिए मार्केट से। और इस गिरावट के पीछे की वजह ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट को बताया जा रहा है, जिसके हिसाब से यूएस अथॉरिटीज़ और सिक्योरिटीज़ एक्सचेंज कमीशन इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं कि जो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट जनवरी में रिलीज़ हुई थी, उस समय Adani Group ने यूएस इन्वेस्टर्स को क्या रिप्रेजेंट किया था कि उन्होंने अपने होल्डिंग को सेल नहीं किया। आज फ्राइडे को Adani Group के शेयर्स जैसे अडानी एंटरप्राइज में हमें 10% की गिरावट देखने को मिल रही है। शेयर ट्रेड हो रहा है 2162 रुपये पे। वही Adani ports, Adani power, Adani transmission में हमें 5% की गिरावट देखने को मिल रही है। और साथ ही Adani total gas, Adani green, Adani Wilmar में हमें 3% की बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है। दोस्तों, ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के हिसाब से यूएस Attorney के ऑफिस ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में बीते कुछ दिनों में यूएस के इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स जिनकी बड़ी होल्डिंग है Adani Group में, उन पर एक इंक्वायरी कमेटी बिठाई थी और ये इन्फॉर्मेशन मांगी थी कि Adani Group ने क्या प्रेजेंट किया था जब हिंडनबर्ग रिपोर्ट के बाद Adani Group के स्टॉक्स में भारी गिरावट आई थी। आपको पता ही होगा कि 2023 जनवरी में हिंडनबर्ग ने रिपोर्ट रिलीज़ की थी Adani Group के ऊपर और एलिगेशन लगाए थे कि वो ऑफशोर कंपनीज टैक्स हेवन देशों में बनाकर शेयर प्राइसेस और कंपनी के फाइनेंशियल्स को मैनिपुलेट कर रही है। इसके बाद हमें Adani Group के शेयर्स में भारी गिरावट देखने को मिली थी और फरवरी तक Adani Group के सभी शेयर्स ने टोटल 59,538 करोड़ की मार्केट कैपिटलाइजेशन मार्केट से वाइप आउट कर दी थी और इन्वेस्टर्स को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ था और गौतम अडानी की नेटवर्थ में भी भारी गिरावट आई थी। पर हमें जल्द ही मार्च में रिकवरी भी देखने को मिली थी और यूएस की एक बुटीक इन्वेस्टमेंट फर्म ने 15,446 करोड़ इन्वेस्टमेंट अनाउंस की थी चार Adani Group की कंपनीज में, जिसके बाद हमें Adani Group के शेयर्स में अच्छी रिकवरी देखने को मिली थी। पर अभी ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के हिसाब से यूएस के अथॉरिटीज़ और मार्केट रेगुलेटर SEC यानी सिक्योरिटीज़ एक्सचेंज कमीशन इंक्वायरी कर रहे हैं यूएस के इन्वेस्टर्स के ऊपर कि उन्होंने हिंडनबर्ग के फॉल के समय Adani Group ने क्या प्रेजेंट किया था जिसकी वजह से उन्होंने अपनी होल्डिंग को सेल नहीं किया। और इस ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट में एक और डिटेल दी गई है कि अडानी एंटरप्राइज ने फ्राइडे को एज कॉनेक्स के साथ जो जॉइंट वेंचर है उसने 213 मिलियन डॉलर्स फंड रेज की है अंडर कंस्ट्रक्शन डेटा सेंटर्स के लिए और इस कैपिटल का यूज़ किया जाएगा दो बड़े सिटीज़ में डेटा सेंटर्स बनाने के लिए, चेन्नई एंड नोएडा, जिसकी कैपेसिटी होगी 67 मेगावाट और वो 2030 तक 1 गीगावाट की क्लीन एनर्जी डेटा सेंटर्स बनाना चाहते हैं अक्रॉस the country. और इस 213 मिलियन डॉलर को फंड किया है Standard Chartered Bank, Sumitomo Mitsui Banking Corporation, ING Bank etcetera ने। तो ये था आज का वीडियो। अगर आपके इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल है या सुझाव है तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और हमारी आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए और हमारे चैनल के साथ हमेशा जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ ही बेल आइकन दबा सकते हैं। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और देखते रहिए my finance and stocks YouTube channel. Thank you. जय हिंद।